नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, प्रस्तुत है अग्निगर्भ उपन्यास में जल का भाग नंबर चार। अच्छे दिन चले गए मास्टर, लो रस पियो। वर्षा, शरत, हेमंत बीत गए। शीत में ताज़ा खजूर का रस बर्तन में उड़ेल कर मघई ने जीतेन माहिती से यह बात कही। एसडीओ संतोष पुजारी सब उसका पीछा करते रहे। वह पीछा किया हुआ हिरन था। यह न जानते हुए जीतेन माहिती भोले हिरन की तरह आनंदित था। खजूर का रस पीकर और चोंगा हाथ में लिए दोनों जाड़े से सिकुड़े चरसा के किनारे किनारे चल रहे थे। धूप की गर्मी अब अच्छी लग रही थी। खिले फूल की तरह मघई को भी जानू भानु कृषानु शीत से मुक्ति देने वाले थे। चलते चलते मघई बोला, साली छिनाल, सारा पानी खींच रखा है। आह, आषाढ़ में जितनी बाढ़ थी उतना पानी अगर बाँध रखना आता। जितेन माहिती के मन में बात चुभ गई। क्यों चुभी रह गई, किस जरूरी काम से, यह उन्होंने नहीं समझा। स्कूल की छुट्टी थी। बिना दूध की चाय बना और पीकर जीतेन माहिती गुड़ की तलाश में परान के घर जाएं कि सहसा उनके दिमाग में विस्फोट हुआ। वे उसी समय मघई के घर गए। मघई हो, धूरा हो, सुनो सुनो, बड़ा जरूरी काम है, जल्दी करो। क्या हुआ? चलो न। उन्हें लेकर जीतेन माहिती चरसा का किनारा पकड़कर बालू को ठेलते हुए बहाव से उल्टे चलने लगे। नदी में जहाँ पानी था वहाँ यायावर पक्षियों का कलरव था। धूरा बोला, धनुक ठीक कर लूँ, आपको पक्षियों का मांस खिलाऊंगा। ओह, कितनी चर्बी रहती है, भून कर खाया, फिर भी हाथों में चर्बी लग गई। जाड़ा और बढ़े तो और पाखी आएंगे, तब अंडे खाऊंगा, मांस खाऊंगा। जीतेन माहिती ने कुछ ना सुना। जैसे कि सामने एल्डोरेडो, एल्डोरेडो मतलब काल्पनिक सोने की खान, देखा हो। खोए हुए से बढ़ते रहे। मघई को ताजुब हुआ। चरसा गांव से डेढ़ मील चलकर नदी पतली हो गई थी। आधा मील पर उसके दोनों ओर तट ऊंचा था। जल कर झावा मिनी गिरिमाला की तरह था। उस पर्वतमाला की कंदराओं से केवड़े के गुच्छे नदी की ओर जड़े लटकाए हुए झुके थे। धूरा बोला, यहाँ सूखे के दिनों में बहुत से सांप रहते हैं और बरसात में यहाँ पानी कैसा टकराता है।
गम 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 आवाज़ होती है। ओह, पानी टकराता है, लेकिन किनारों पर नहीं फैल पाता। इसी से यहाँ संतोष ने ज़मीन ली है। जितेन माहिती बोले, ठहरो। उत्तेजना में सांस खींचकर हाँफते हुए वे बोले, मघई, इंतज़ाम कर लिया। किसका? पानी का। बारह मास जल मिलेगा। दूरा खुशी से उछल पड़ा। बोला, बाबा, कहा था न कि तुम्हारा मास्टर पागल हो जाएगा। पागल हो गया। अरे बाप रे, अब पानी देगा। जितेन माहिती बोले, मघई ने अक्ल दी। तो सुनो, उसने कहा था इतना पानी बांध कर रखना अगर आता तो उससे क्या हुआ? सुनो, इधर देखो। हजारीबाग जेल में अधोरी लाल ने बताया था कि इसी तरह तारा नदी से पानी लेते हैं। ठहरो, बालू में बनाकर दिखाता हूँ। यह समझ लो कि यह चरसा की जगह है। यह दोनों ओर किनारे ऊँचे हैं, इसी से ज़मीन नहीं डूबती। यह आधा मील है। सो समझा, पर उससे क्या? यह दोनों किनारे हैं। देखो, जहाँ पत्थर के ढेर हैं, उन्हें लाकर एक के ऊपर एक पात में दोनों ओर पहाड़ की तरह ऊँचा कर रखे। मघई जल शिकारी, जल व्याध्य था। वह समझ गया। हाथ की बीड़ी रेत में फेंक दी। सांप देखकर जैसे नेवला एकाग्र हो जाता है, उसी तरह एकाग्र हो गया। बोला, उसके बाद वहाँ पानी है, उसमें सूखेगा ना? पहले बरस में भी सारा नहीं सूखेगा। अगर पत्थर के टुकड़ों से नदी की तली को पाटो, बाद में बालू आएगी, कीचड़ आएगी, पत्थरों के बीच कीचड़ से दरार करेगी। बाँध हमारे हिसाब से सात फुट ऊँचा होगा। तीन फुट पानी सूख जाने पर भी चार फुट पानी तो रहेगा। उसे बाद में सरकार से लिखा पढ़ी कर अगर सीमेंट से पक्का कर सकें तब कौन करेगा? तुम लोग करोगे। जिन लोगों को पानी नहीं मिलता है, सब बेगार दो, सबको पानी मिलेगा। अभी से लग जाओ, चैत में गर्मी हो जाएगी। मघई बोला, अभी लगते हैं। दोनों हाथ जोड़कर मघई भागा। किनारे पर चढ़ झुक कर नदी से बोला, अब तेरा छिनालपन ठीक हुआ? पानी देने में कितना छिनालपन था। ये देखो मास्टर, कुदाल से छाती फाड़कर सुसरी के नीचे से पानी खींच लूँगा, देखो कैसे। धूरा बोला, धान काटने के समय। धान काटेंगे, बाँध भी बनाएँगे। धूरा, तू मुझे धान मत दिखा, अब भी पानी बांधूँगा, उसके बाद रेत में कंकड़ बिछाऊँगा। मास्टर, कंकड़ बिछाऊँगा। जितेन माहिती बोले, चलो सबसे बताएँ, सबको खींचना होगा। धूरा बोला, जो साला नहीं आएगा उसे सुअर की तरह पीटूँगा। मघई बोला, लेकिन माँ की पूजा करेंगे।
संतोष पुजारी को यह सब अच्छा ना लगा। बोला, बड़म माँ की पूजा ऐ समय क्यों? कुछ मिल गया है क्या लॉटरी? मघई बोला, तुम्हें उससे क्या? बड़म माँ की पूजा तुम जब तब नहीं किया करते हो। कुआँ खोदने पर करता हूँ, हम पानी लाएंगे। कहाँ? देख लेना। अच्छा, चलो गुड़ पतासे चावल सब ले आए तो चलो। संतोष ने खुद आकर देखा। बोला, वाह वाह मास्टर, यह इंजीनियरिंग अकल आपकी है। ए वाह वाह, ऐसे चार बांध बन जाएं तो ब्लॉक की तकलीफ दूर हो जाए, फिर रिलीफ न लेना पड़ेगी। तुम्हारा तो पेशा है ना। ओ हो हो, वह मजाक की बात कह रहे हैं। वह क्या बात है मास्टर, बांध बनने से तो सबके लिए अच्छा है। मघई बोला, अपनी ज़मीन में पानी लोगे ना? क्यों, ये बात क्यों पूछ रहे हो? तुम ना पानी दोगे ना पानी लोगे, बात साफ है। पानी नहीं दिया तुम लोगों को, तुम्हारा भला हो। दूहरा बोला, धान काटने के लिए आदमी बुलाते हो या नहीं? नहीं रे, तू काटेगा, तेरे रहते मैं आदमी बुलाऊं? मघई बोला, यह यमराज हुआ। भाई मास्टर, संतोष अच्छी बात क्यों करता? गुस्से में सब बुराई ही मत देखो मघई। शीत की हल्की गर्मी में डोम, चमार, चंडाल, दुसाद, स्त्री पुरुष बड़े बड़े पत्थर उठाकर लाए और जमा किए। वे गा रहे थे, हे लंका जेई लंका, मारे डिब्बा बारे डिब्बा। उनके उस गाने की इकट्ठी तान शीत की हवा में सूखे पत्तों के साथ बहुत दूर तक गई। संतोष पुजारी के दो मंजिले घर में, वहाँ से स्टेशन पर, स्टेशन से सदर, सदर में एसडीओ के घर पहुँची। जवाब में एसडीओ के घर मीटिंग हुई। वहाँ से निर्देश आया, संतोष पुजारी गांव में है, इसीलिए लोअर कास्ट स्त्री पुरुष जितेन माहिती के नेतृत्व में चरसा की छाती पर क्या कर रहे हैं, यह जानने के लिए जांच के लिए आदमी तैनात करने की जरूरत ना हुई। मतलब का निर्देश पाकर संतोष को बहुत ही अफसोस हुआ। आहा हा, फंदे में मघई भी फंसेगा। आदमी गुणी था। था, क्यों सोचते हो संतोष? मघई अभी भी तो है। वर्तमान को अतीत सोचना क्या उचित है? आहा हा, गुणी आदमी। संतोष के बाप की उम्र का, उसके हाथों के बने बांस के झूले में संतोष बड़ा हुआ है। सारी बुराई की जड़ जितेन मास्टर है। पढ़ा लिखा आदमी, माहिष्य जाति का, आजात कुजात का भला क्यों करेगा? उससे क्या भला हुआ? जहाँ जिसकी जगह है वह वहीं रहे, तभी ठीक है। उसका भी अनिष्ट करना पड़ेगा। संतोष कितना महापापी है। मघई के न रहने पर पानी कौन दिखाएगा? सरकारी जियोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट भूगर्भवेता।
बाबू लोग, इल्म आती है, इल्म आती है, इल्म आती है। तुम सैकड़ों यंत्र आदि लेकर मिट्टी, पत्थर ब्लास्ट, विस्फोट कर जो करोगे, उसे मघई खेल खेल में कर देता है। मघई और जितेन मास्टर दोनों दो तरह के भले आदमी हैं। उनका बुरा करने चला है संतोष। पछतावा पछतावा। आंतरिक दुख से संतोष ने गांव लौटते ही माता के स्थान पर प्रसाद चढ़ाया और असंगत मात्रा में प्रसाद का जलपान जीतेन और मघई को भेजा। मानसिक पीड़ा से स्कूल फंड में रुपए दिए और दो ताड़ की बलियों के दाम मघई को माफ़ कर दिए। बांध चैत के अंत में पूरा हुआ। इस बार सूखा और तेज था। बड़ी दूर तक धूप की किरणें थी, लेकिन इस बार कम वर्षा में पानी बहुत अधिक जमा हुआ। मघई बोला, सुसरी ने समझ लिया है कि इस बार वह हार गई। इस बार उसे बांध बूंद कर पानी ले लेंगे। नदी में और गिरी औरत में फर्क नहीं है। देखो, सारी नदियां गिरी औरतें हैं। माँ गंगा पृथ्वी में माँ गंगा है, पाताल में पाताल गंगा है। उसके बाद सारी नदी छिनाल औरत। बांध के पत्थर पर बैठकर सूर्यास्त के समय जीतेन माहिती और मघई की आश्चर्यजनक यारी चलती। दोनों ही चैत का अवसान, आषाढ़ का आगमन चाहते थे। मघई के प्रश्न और बातें, सबका केंद्र जल था। माँ पाताल गंगा से माफ़ी मांग ली है। उन्हें पता है कि मैं उनका दास हूँ। बांध में पानी होने से क्या करेंगे? कितने दिन देखेंगे? बांध में मछलियाँ छोड़ना होंगी। मछली के बच्चे कौन लाएगा? मैं और धूरा जाएंगे। तुम्हारे देश में बहुत पानी है ना? बहुत पानी। जल का हिस्सा बांट भगवान ने ठीक नहीं किया। इस बार जल मिलेगा। लड़के शराब पीकर हुल्लड़ मचा देंगे। उसी आदत से तो मारे गए। तुम्हें क्या पता जिंदगी में कभी पी है? छी छी, मुझे वह बर्दाश्त नहीं होती। वह तो देख रहा हूँ। तुम्हारा हाल क्या है? क्यों? कुछ नहीं, गृहस्थी नहीं की, हुई ही नहीं। आदमी जात, इस उम्र में ब्याह हो जाना चाहिए। दुत मघई, यहाँ रहो, ब्याह करो। क्या हो सकता है? रहो, खेती करो, घर बनाओ, साइकिल खरीदो, रेडियो खरीदो, टार्च की बत्ती खरीदो। ना भाई मघई, ये सब करने के लिए फिर से जन्म लेना पड़ेगा। तब मरो। लो, बीड़ी पियो, माचिस दो। दोनों बीड़ी पीने लगे। चैत का जलता दिन जलते जलते पश्चिम दिगंत मर रहा था।
धरती और हवा में गर्मी थी, फिर भी जीतेन माहिती को मन में शांति मिल रही थी। बरसात की सी शीतल करने वाली शांति। रात में नींद में पानी देखा था, मानो कहीं जलता हुआ निशब्द स्थान हो। मघई मानो हाथ उठाकर क्षितिज से आकाश होते चला आ रहा है। उसके पीछे एक निशब्द जल की दीवार चली आ रही है। पृथ्वी का सत्तर भाग जल है। वैशाख आया, वैशाख आया, ज्येष्ठ आया, ज्येष्ठ आया। वैशाख आया, वैशाख गया, ज्येष्ठ आया, ज्येष्ठ गया, आषाढ़ आया, वर्षा आई, पानी। आषाढ़ में सघन आकाश, सावन में वर्षा के बाद बाढ़ आई। मघई और जीतेन माहिती भागकर पहाड़ी पर चढ़े। ना, अब गलती नहीं है। गेरुआ बादलों के गरजने से चरसा बढ़ी आ रही है। फेनिल जल, मटियाले जल में बराबर भंवर और बहाव है। मघई बोला, चलो मास्टर, चलकर बाँध के पास देखें। बाँध की ओर देखकर मघई बोला, इससे सुसरी की गर्मी दूर नहीं हुई। देखो देखो, टीला डूब रहा है। ओहो, तुझे अकल नहीं है, टीला डुबा दिया। जीतेन माहिती बोले, देखो मघई, टीला डूबेगा, चला जाएगा, पहले ही समझ लो, इससे कोई नुकसान नहीं, वर्षा की बाढ़ में डूबेगा नहीं, टीला डूब जाए, फिर भादो आए, बाढ़ मर जाएगी, वर्षा बीत जाएगी, तभी समझोगे कितना पानी रहा, कितना नहीं रहा। मघई बोला, भंवर देखो, फेन देखो, इस कहाँ से बाँस गाछ उखाड़ कर ले आई राक्षसी, जाकर दूरा से कहूँ, आगे का मोड़ देखे, वहाँ बाँस रुके तो निकाल लें। ओह, बाँस का खूंटा, ताड़ का खूंटा, वह भी सोना से मांगना पड़ा। उसके बाद बोला, इस भादों में पूजा, मनसा देवी की पूजा इस बार सार्थक होगी। तुम देखना, इस चैत में नदी में एक और बाँध बना लेंगे, बाँध बाँध कर उसे काबू करेंगे। आषाढ़ में बाढ़, सावन में बाढ़, भादों में बाढ़, घर घर मनसा की पूजा हुई। मनसा माने वास्तु। वास्तु पूजा के दिन तरह तरह के पकवानों का आयोजन होता। दूसरे दिन चूल्हा नहीं जलता। संतोष की कारगुजारी देखकर सबको ताजुब था। पूजा के दिन उसने मनसा की डाल और वास्तु देव को सिर पर लेकर बाँध के जल से उन्हें स्नान कराया। उसके बाद ढिंढोरा पीटकर अरंधन के दिन ठंडा भात, अरंधन मतलब अरंधन के दिन घर में कुछ पकाया नहीं जाता, बासी खाते हैं। पांच तरकारियाँ, पांच साग, कुमड़ा पोस्त की चटनी मघई के पाड़े में बंटवाई।
जितेन से बोला, सोचता हूँ कि आपके स्कूल का छप्पर बड़ा बनवा दूंगा। गांव में स्कूल रहते लड़कों को तेनू खाली भेजता हूँ, यह ठीक नहीं है। आपने कॉलेज में दो दर्जे पास किए हैं, वह मास्टर तो मैट्रिक फेल है। धूरा बोला, ठाकुर ऐसे अच्छे कैसे हो गए? ए, किसी बार इतना प्रसाद नहीं दिया। मघई बोला, तो बेटे तुमको इससे क्या, हरामजादे मिला है तो खा ले। मघई की मनसा पूजा दूसरे तरह से थी। मघई ने पहले मनसा पूजा की, उसके बाद चेहरे पर रंग मल शराब पीकर जुलूस बना गीत गाते गाते पहाड़ी के ऊपर कतार बांधकर बांध के ऊपर गया। आज हल्की बौछार पड़ रही थी, हवा में वर्षा के झोंके थे। वे लोग गा रहे थे, शंकिनी चित्राणी लगती माँ की कंचुकी, चित्ती बोड़ा सांप लगे माता की अंजलि, कजरारा लगता माँ के नैनों में काजल, पतुरिया लागे माता पाँव में ले पायल। जितेन माहिती ने उनका जुलूस देखा था। पहाड़ी पर खड़े होकर चरसा के पानी को देखना आजकल उनका सबसे ज़रूरी काम था। नाचते नाचते मघई आदि ने चरसा के किनारे जाकर घड़ा डुबाया। उसके बाद घर लौटकर अभ्यस्त उपसंहार के रूप में खूब शराब पी। एक और आदमी ने छप्पर के दो मंजिले की ऊपरी मंजिल से डोमों का जुलूस देखा। वह था संतोष पुजारी। ओहो, शराब पीना जानते हैं ये, खुद ही बना लेते हैं। संतोष समझता है कि इसके बाद गांव में रोब रखने के लिए उसे आसपास के अर्थनीति के व्यापार पर कब्जा करना पड़ेगा। इस बार शराब का लाइसेंस लेगा। पुलिस लगाकर घर घर शराब चुआना बंद करना पड़ेगा। साले शराब के मामले में आत्मनिर्भर हैं। वर्षा दिन भर टप टप बरसती रही। गेरुआ चरसा पर घूसर बरसात की झालर थी। केवड़े के झुंड से तीखी शराब की गंध निकल रही थी। संध्या के बाद संतोष हाथ में टार्च और लाठी लेकर निकला। मघई के बांध की ओर गया। बांध उसे दिन भर मद भरी युवती की तरह आकर्षित करता रहा। संतोष भर आंख देखेगा। संसार में मन को मतवाला बना देने वाला रूप बहुत जल्दी गायब हो जाता है। उसने रोशनी डाली। मनोहर, मनोहर! बांध के दोनों ओर चरसा का पानी घुटनों तक था। बांध में पानी छप छप कर रहा था। सालों ने बांध बांधा है। संतोष ने बड़ी सावधानी से बांस की लाठी डुबाई। चेहरे पर धूर्तों सी सावधानी थी, जैसे दूसरे की पत्नी के शरीर को हाथ लगा रहा हो। बहुत पानी है।
बड़े दुख के साथ सिर हिलाया। बाँध रहने से उसका ही भला है। दोनों किनारों पर उसकी ज़मीन है। बाँध को मोल ले लेगा, मछलियाँ डालेगा। संतोष ने मन की आँखों से देखा कि उसके बाँध में उसकी छोड़ी मछलियाँ किलोलें कर रही हैं। आहा, कंपनी ने क्या होशियारी की है। जंगल, नदी, पहाड़, रेल, पोस्ट ऑफ़िस, थाना, इनसे संतोष की मिल्कियत नहीं चलती। बड़े दुख के साथ संतोष ने साले कहा और बाँस को पानी में फेंक कर चला आया। मनसा पूजा बीत गई, भादो बीता। क्वार के लगभग बीच में बाजे बजने लगे। पूजा के पहले बोधन पर्व के नहीं, उत्सव के बाजे। क्वार के अंत में पूजा होती है। संतोष के मंडप में प्रतिमा पर मिट्टी लगती है। संतोष की जिद है कि इस बार पूजा में एसडीओ को बुलाना होगा। दरोगा और बीडीओ तो बहुत बार आ चुके हैं। बाजा सुनकर संतोष ने अपने महेंद्र गौर से कहा, यह बाजा कैसा सुनाई दे रहा है? डोमपाड़ा में है। परब है? नहीं नहीं। बाबू की अज्ञता पर गौर हंसा और बोला, बाँध से जल बांधा है, इसलिए वे लोग वहाँ जाकर धान की शराब पिएँगे, नाच गाना करेंगे, मास्टर को माला पहनाएँगे, बड़ा जोश है। मास्टर जाएगा? हाँ बाबू, और कौन कौन गया है? डोम, चमार, चंडाल कोई भी घर में नहीं है। जल कैसा सुंदर है बाबू, देख आया, मिट्टी बैठकर साफ हुआ है, और भी बहुतेरे लोग आ रहे हैं। तेनुखाली के संथाल देखने आ रहे हैं, बड़ी चहल पहल है। संतोष बोला, तू यहीं रह, कुमार को जो जरूरत हो दे देना। मैं सदर चला, साइकिल दे। साइकिल लेकर संतोष निकल गया। सवेरे से बाँध पर उत्सव है। तीसरे पहर के करीब खाना पीना खत्म हुआ। उसके बाद धूरा बोला, दिन भर मस्ती नहीं हुई मास्टर बाबू, अब पानी में डुबकी लगाना है। तीसरे पहर हवा शीतल थी, फिर भी जीतेन माहिती पानी में उतर पड़े। मघई किनारे बैठा देख रहा था, हंसता, कभी पानी में डुबकी लगाता। तब सब लोग उतरे और ऐसी छपाछप करने लगे कि किसी ने नहीं देखा कि पहाड़ के उस पार जीपें आकर रुक रही हैं। एक के बाद एक औरतें बाल बच्चों को लेकर गाँव लौट आई थी। मघई की पत्नी पुलिस की रुद्रमूर्ति देखकर डर गई और मघई डोम कहाँ है सुनकर दोनों हाथ उठाकर चिल्लाते चिल्लाते पहाड़ी की ओर भागी। सात जीपें आई थी, उनमें पुलिस के चालीस आदमी थे। यह इसलिए कि जीतेन माहिती एक फॉर लॉन्ग सस्पिशियस कैरेक्टर, बहुत दिनों से संदिग्ध व्यक्ति।
बुनियादी प्राइमरी स्कूल के शिक्षक का कर्तव्य छोड़कर चरसा गांव के डिसेंटिंग एलिमेंट्स, असहमत तत्व के साथ मिलकर समाज विरोधी कामों के लिए उनको भड़काकर गांव में आतंक फैलाने में लगा था। वस्तुतः चरसा ब्लॉक में काम लेकर आने के पीछे भी जितेन माहिती का गुप्त अभिप्राय प्रकट होता है। पानी तो एक इशू भर था। इस गांव में उन्होंने मघई डोम के साथ जिस मुस्तैदी से मेलजोल बढ़ाया, उससे समझ में आता है कि मुलाकात पहले से सोची हुई थी। मघई डोम और धूरा डोम कानून की नज़रों में संदिग्ध व्यक्ति हैं, क्योंकि पता लगा है कि इकहत्तर के वर्ष में उन्होंने तीन फरार आतंकवादी उग्रपंथियों को सहायता दी थी और सबूत न रहने से उन्हें शामिल नहीं किया गया। जितेन माहिती पानी के बहाने मघई और धूरा को साथ लेकर आतंकवादी प्रयत्नों में जुटे हैं। पुलिस के सूत्रों को पता है, चरसा गांव की हालत विस्फोटक है। पानी तो एक इशू भर है। जल को केंद्र बनाकर किसी भी दिन गांव का संरक्षित अनुसूचित जनसमूह विस्फोट में पड़ सकता है। यथार्थ में इस वर्षा सिंचन में सरसा श्यामला चरसा एक लाक्षागृह है। किसी भी समय कानून तोड़ने के सब आतंकवादी प्रयत्नों के अंकुरों का नाश करना पड़ेगा। इसी से जीपे और पुलिस ऐसी मुस्तैदी से चली आई। चरसा स्टेशन और चरसा गांव के बीच से जाता कच्चा रास्ता सत्तर इकहत्तर से ही इमरजेंसी जीप मोबिलिटी के लिए बनाया गया है। अब वह काम आया और क्या हुआ ये देखने के लिए जीप से फौरन उतरकर संतोष पहाड़ी पर चढ़ा। पानी में छपा-छपी में लगे आदमियों की आंखों के आगे सहसा पुलिस जीप। मघई को सब समझ के बाहर लगा। पुलिस क्यों है? पुलिस क्या कर सकती है? ये किसी की समझ में आने के पहले ही बांध के पिछवाड़े और अगवाड़े के पत्थर पुलिस फेंकने लगी। तुम ये नहीं कर सकते, कहकर पानी में से हाथ बढ़ा पुलिस का पैर पकड़कर जीतन माहिती ने खींचा। नतीजा ये हुआ कि सिर में गुमड़ा पड़ गया और उनको बगल से खींच किनारे पर उठाकर पुलिस ने एक लाठी और मारी। धूरा आदि पानी से निकलने को तैयार हुए और असंभव आधुनिकता में पुलिस ने उन लोगों से निकलो साले हरामी के बच्चों कहकर पानी से निकलने को कहा और लाठी मारकर उन्हें पानी में गिरा दिया। प्रोसेस आधुनिकता की प्राचीन प्रतिमा थी, क्योंकि इसमें पुलिस का व्यक्तित्व दिखाई पड़ता था और यह भी कि एक्शन में किस प्रकार डुअलिटी स्किदवी मतलब दोहरापन इत्यादि काम करते हैं। ये पुलिस सचमुच द्विसत्वा भोगी है।
जॉर्ज स्टेनर ने कहा है कि नात्सियों की भयानकता में छी गायब हो गया था। एक नात्सी जनरल बिथोवेन ने सुना था कि वे गेटे पढ़ा रहे हैं, एक और यहूदी यीशु के चमड़े से टेबल लैंप बना रहे हैं। लेकिन बात ऐसी नहीं थी। बिथोवन ने सुना, शिशु हत्या, गेटे पाठ, नारी हत्या एक ही आदमी कर रहे हैं। यह जर्मनी में संभव था। उस देश की जलवायु अलग है, हमारा देश दूसरी तरह का है। हमारी पुलिस आधुनिक मानसिकता की पुरानी मूर्ति है। इसी से उन्होंने धूरा आदि से पानी से निकलने को कहा और निकलते ही धक्का मारकर गिरा दिया। उसके बाद कभी पुलिस दो से एक हो जाती और धूरा आदि को पानी से निकाल फेंकती। मघई तब भागकर किनारे से मनसा के झंडे का बांस उठा लेता है। वह उन्होंने ही पूजा के बाद फेंक दिया था। बांस उठाकर पुलिस की ओर दौड़ा, चिल्ला रहा था, बांध नहीं तोड़ने दूंगा, हम बांध नहीं तोड़ने देंगे, अपना बांध हमने बांधा है। जीतेन माहिती उसे पकड़ने जा रहा था कि धड़ाम से गिर पड़ा। उनकी पीठ पर लाठी पड़ी और गिरे हुए भी उन्होंने उठने की कोशिश की। तभी उन्होंने गोलियों की आवाज़ सुनी और गर्दन घुमाते ही मघई को देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ। मघई शून्य में देह को मोड़ मेहराब बना पानी में गिर रहा था। उसका शरीर शून्य में था। पीछे सूर्य रक्ताक्त आई केसर के समान, आई केसर मतलब पौराणिक चरित्र जो सूर्य की ओर चला था। उसके बाद आह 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 आर्तनाद और पानी में गिरने की छपाक आवाज हुई। वह आवाज एक दूसरी आवाज में दब गई। इस वक्त बांध के अगले भाग के पत्थरों का गिराना समाप्त हो गया था और स्वर्णी चरसा ने छिनालपन भूलकर नंगी प्रेमातुरा वेश्या की व्याकुलता में मघई को आलिंगन में लेकर बांध खाली कर दिया। जल का संचय बालू की तरह सारा पानी लेकर बहने लगी। जितेन माहिती और धूरा जेल भेज दिए गए। अपराध था आईपीसी एक सौ छियालीस बटे एक सौ सैंतालीस बटे एक सौ इक्यावन धारा। मघई की लाश दो पत्थरों से अटक गई, उसे पुलिस ले गई। चरसा नदी अब पहले की तरह बिना जल, शीर्ण, प्राचीन बंध्या की तरह अभिशप्त थी। उसकी छाती में डोम, चमार, चंडाल आदमी रात को गड्ढे खोदते। उन गड्ढों में पानी जमा होता। औरतें तड़के उस पानी को लेने आती। पहाड़ पर उजाड़ ताड़ खजूर के नीचे बकरियां चरती।
चरसा का बुनियादी स्कूल बंद हो गया था। चरसा में अभी भी रोजाना के काम वार्षिक गति अवश्यंभावी होने से सूखा बाढ़ सूखा बाढ़ सूखा होते रहते। संतोष पुजारी हर बरस रिलीफ लेने जाता। चरसा ग्राम में ज़्यादा पानी होने के परिणाम स्वरूप रिलीफ से कुएं खोदने की सरकारी सैंक्शन नहीं थी। रिलीफ के रुपयों से मंदिर बनेगा। नेसेसरी पब्लिक बिल्डिंग की श्रेणी जैसा। सरकारी नोट, चरसा ब्लॉक में हरिजन समस्या की तरह की कोई समस्या नहीं है। पानी की समस्या भी नहीं है। पानी शरारती आंदोलनकारियों का बनाया एक इशू भर है।